नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं केयर ऑफ वेब के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि हम कैसे किसी भी कॉन्टैक्ट फॉर्म का जो डेटा है उसको हम लाइव हम फेच कर पाए, उसको हम लाइव शो कर पाए। यहाँ पर चैरिटी के लिए एक बिडिंग फॉर्म क्रिएट किया गया है। यहाँ पर ये विराट कोहली का अटेस्टेड जो बैट है, हम चाहते हैं लोग इसके लिए बिडिंग करें और बिडिंग प्राइस किसी चैरिटी में जाए। तो इसके लिए हमने यहाँ पर एक फॉर्म क्रिएट किए हैं। तो जब भी हम इस फॉर्म को क्रिएट करेंगे तो उस फॉर्म का कुछ स्पेसिफिक डेटा हम चाहते हैं कि ये पब्लिकली शो हो ताकि लोग देख सके कि बिडिंग का प्रोग्रेस क्या चल रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको जल्दी से दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर फॉर्म फिल कर लेता हूँ और अभी मैं करता हूँ सबमिट। तो फॉर्म यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। तो अब देखिए यहाँ पर नंबर फाइव तक ये जो फॉर्म है ये फील्ड है। अभी मैं इसको करूंगा रिफ्रेश, तो यहाँ पर मेरा नाम जो है वो आ रहा है नंबर सिक्स पे। तो यहाँ पर सीरियल नंबर है, कंट्री है, बिडिंग प्राइस है कि मैंने कितना बिडिंग प्राइस यहाँ पर दिए हैं, और यहाँ पर सबमिशन डेट है। इस फॉर्म में और एक फील्ड था, वो था ईमेल फील्ड। तो हमने ईमेल फील्ड को यहाँ पर पब्लिकली डिस्प्ले नहीं किए हैं। इसका मतलब यह है कि हम चाहे तो फॉर्म के पर्टिकुलर किसी फील्ड को हम यहाँ पर हाइड भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सर्च बार है, ये एजेक्स है। अगर मैं यहाँ पर यूएसए टाइप करूंगा तो देखिए यहाँ पर यूएसए कंट्री का जो है एक एंट्री वो यहाँ पर दिख रहा है। दोस्तों फॉर्म डेटा को डिस्प्ले करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, एक है प्रीमियम ऑप्शन और एक है फ्री ऑप्शन। प्रीमियम ऑप्शन में जो प्लगइन आता है वो है फॉर्म वाइब्स। आप नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर उन्होंने डिस्प्ले करके रखे हैं display submission on front end. तो फॉर्म सबमिशन को हम यहाँ पर डिस्प्ले कर सकते हैं फ्रंट एंड में, लेकिन इसका प्राइस अगर आप देखेंगे तो एनुअली ये एक लाइसेंस के लिए उनतीस डॉलर चार्ज करता है। लेकिन हम आज देखेंगे फ्री वाले में जो एब्सोल्युटली फ्री है। इस प्लगइन का नाम है Tablesome. इसके मदद से हम Elementor form, WP forms, contact seven form और फॉर्मेटर के फॉर्म का जो डेटा है उसको हम डिस्प्ले कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि इसको कैसे इंस्टॉल करना है, क्या-क्या सेटिंग करना है और कौन-कौन चीजों को हमें ध्यान में रखना है। तो अगर आप इस चैनल में नए हैं दोस्तों तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों यहाँ पर मैं साइट के डैशबोर्ड में आ गया हूँ और अभी-अभी मैंने दो पेजेस क्रिएट किए हैं। एक है बिडिंग फॉर्म के लिए और एक है बिडिंग प्रोग्रेस दिखाने के लिए, मतलब जहां पर हम फॉर्म के जो डेटा है उसको हम शो करेंगे। तो फॉर्म क्रिएट करने के लिए मैं Elementor Pro का जो फॉर्म है उसी को यूज किया हूं। आप चाहे तो Contact Form 7 या फिर डब्ल्यूपी फॉर्म्स भी यूज कर सकते हैं। प्रोसेस सेम रहेगा, आप एक बार देख लीजिए, क्लियरली आपको समझ में आ जाएगा। और अगर आप Elementor Pro फॉर्म ही यूज करना चाह रहे हैं और आपके पास Elementor Pro नहीं है तो आप मेरे से लाइसेंस शेयर कर सकते हैं।
नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके बारे में डिटेल में मिल जाएगा। तो ये हो गया हमारा एक फॉर्म का पेज। नॉर्मली यहाँ पर मैंने नेम, ईमेल, कंट्री और बिडिंग, ये चार जो फील्ड है इसको मैंने यहाँ पर क्रिएट किया। दोस्तों जब आप फॉर्म क्रिएट करेंगे आपको एक चीज ध्यान में रखना पड़ेगा, वो है फॉर्म का लेबल ऑप्शन। तो ये लेबल ऑप्शन आपको contact form 7, W P forms, Elementor सभी जगह में मिल जाएगा। Contact Form के ऊपर मेरा डिटेल वीडियो है, आप चाहे तो प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। तो ये जो लेवल है ये आगे जाके हमें काम में आएगा, तो लेवल डालना मत भूलिए। और यहाँ पर हमने वो प्रोग्रेस दिखाने के लिए एक शॉर्ट कोड विजिट हमने यहाँ पर ऐड करके रखे हैं, आगे जाके हमें यहाँ पर शॉर्ट कोड डालना पड़ेगा। तो चलिए अभी plugin इंस्टॉल करते हैं और क्या-क्या सेटिंग हमें करना है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आ गया, ऐड न्यू पर मैं क्लिक करता हूँ और सर्च में हम लिखेंगे Tablesome. ये जो पहला रिजल्ट आपको यहाँ पर दिख रहा है और इसका डेवलपर का नाम भी आप देख लीजिए ताकि आपको आगे जाके कोई परेशानी ना हो। तो इसी को हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये plugin नया है लेकिन ये कॉम्पेटेबल है और ये अभी ग्रो कर रहा है, तो हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। और अभी हम करेंगे एक्टिवेट। यहाँ पर ऐसा एक पॉपअप आएगा तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। ये डेटा शेयरिंग के लिए बोल रहा है तो मैं इसको स्किप करता हूँ। और plugin इंस्टॉल होने के बाद आपको लेफ्ट साइड में यहाँ पर ये Tablesome का एक टैब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो पहले ये जो नोटिफिकेशन है इसको मैं कर लेता हूँ ऑफ, और यहाँ पर कुछ आपको ट्यूटोरियल दिया गया है कि कैसे आप इसको यूज करें, कुछ गाइडेंस यहाँ पर है, तो आप चाहे तो इसको भी फॉलो कर सकते हैं, लेकिन बेसिक जो हमें करना है वो हम कर लेते हैं। तो पहले हम जाएंगे ऑल टेबल पर या फिर क्रिएट न्यू टेबल्स पर। तो अगर मैं ऑल टेबल्स पर जाता हूं तो यहाँ पर एक सैंपल टेबल ऑलरेडी दिया रहता है, जैसे ये सैंपल टेबल हो गया, लेकिन हमें क्रिएट करना है एक न्यू टेबल। तो हम यहाँ पर ऐड न्यू टेबल जो ऑप्शन है ऊपर में, इस पर क्लिक करते हैं और इस टेबल का मैं एक नाम देता हूं पहले, बिडिंग टेबल, ठीक है। और अभी देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा। पहला ऑप्शन जो है वो है वर्कफ्लोज, और यहाँ पर ट्रिगर वन का एक ऑप्शन है। तो ट्रिगर वन में हम इंटीग्रेशन में जाएंगे और यहाँ पर नीचे देखिए आपके पास इंटीग्रेशन में contact form 7, W P forms, Elementor और फॉर्मिनेटर, ये चार ऑप्शन है। तो क्योंकि मैं यहाँ पर एलिमेंटर को यूज कर रहा हूँ तो इस सिनेरियो में मैं एलिमेंटर को चूज करूंगा। अगर आप Contact Form 7 यूज कर रहे हैं तो सिंपली आप Contact Form 7 को आप चूज कर लीजिए, या फिर डब्ल्यू पी फॉर्म्स अगर यूज कर रहे हैं तो डब्ल्यू पी फॉर्म्स को चूज कर लीजिए। तो मैं करता हूं एलिमेंटर, और अभी इसके नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा, वो है type of action. Type of action में हम क्या करेंगे, ऑन फॉर्म सबमिट, मतलब जो एक्शन हम यहाँ पर जनरेट करेंगे वो फॉर्म सबमिट होने के बाद ही होगा। तो अभी इसके नीचे आपके पास ये फॉर्म का एक ऑप्शन आ जाएगा, अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मुझे चार आईडी दिखा रहा है, तो हो सकता है मैं कॉन्फ्यूज हो जाऊं। तो फॉर्म आईडी ढूंढने के लिए एक तरीका है कि उसको आप इंस्पेक्ट कर लीजिए।
या फिर अगर आपको फॉर्म आईडी पता है तो फॉर्म आईडी को आप वहां पर चूज कर लीजिए। बेसिकली अगर आपके साइड में एक फॉर्म है तो इसके अगेंस्ट में आपको यहाँ पर एक ही फॉर्म आईडी दिखेगा, क्योंकि मैं पहले कुछ फॉर्म क्रिएट करके रखा था तो इसीलिए यहाँ पर मल्टीपल आईडी दिख रहा है। मतलब हर एक फॉर्म के लिए एक आईडी यहाँ पर आपको डिस्प्ले में दिखेगा। तो मैं पहले जल्दी से आपको दिखाता हूँ कि कैसे फॉर्म आईडी को हम चेक कर पाएंगे। तो मैं इस फॉर्म के ऊपर क्लिक करूंगा, इंस्पेक्ट करूंगा। इंस्पेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप अगर आएंगे ऊपर में, ये जो जगह है आपको यहाँ पर फॉर्म आईडी, तो ये है four one D F D D three zero, last में थ्री जीरो है। तो मैं यहाँ पर थ्री जीरो वाला जो है लास्ट में, आखिर में जो लास्ट क्रिएट हुआ है वो लास्ट में ही आएगा। लेकिन आप घबराइए मत, आप अगर एक फॉर्म यूज कर रहे हैं तो उसके अगेंस्ट में आपको एक ही आईडी यहाँ पर दिखेगा। तो अभी है, अभी यहाँ पर आ गया है इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन में हम क्या करेंगे, Tablesome जो है इसको हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। इस plugin का नेम जो है Tablesome, इसको सिलेक्ट करेंगे। और अभी आ गया है एक्शन, तो एक्शन में ऐड रो एक्शन हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ऑटो डिटेक्ट जो है वो यहाँ पर दिखा रहा है कि four fields auto detect currently, मतलब हमारा यहाँ पर जो फॉर्म यहाँ पर है एक दो तीन चार, तो चार फील्ड है। तो ये जो इसका plugin है ये चार फील्ड यहाँ पर ऑटो डिटेक्ट कर लिए हैं। लेकिन हम क्या करेंगे, हम इसको मैनुअली करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर ये जो Email फील्ड है इसको हमें डिसेबल करना है। Email एक प्राइवेट डेटा होता है, उसको हम पब्लिकली डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे, शो नहीं करवाएंगे। तो इसीलिए हम ये जो ऑटो डिटेक्टर जो है, जो चार कॉलम को यहाँ पर वो डिटेक्ट कर लिए हैं, ये हम यूज नहीं करेंगे। हम उसके बदले में हम मैनुअली इसको सिलेक्ट करेंगे। तो अभी हम ऑटो डिटेक्ट का जो ऑप्शन है इसको हम ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद आपको ये वार्निंग मैसेज दिखेगा, तो इसको घबराइए मत। अब नीचे आ जाइए, तो देखिए यहाँ पर कॉलम्स है, टेबल कॉलम और फील्ड है। तो फील्ड्स पर अगर हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारा फॉर्म का जो फील्ड्स है वो यहाँ पर शो कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर पहला जो हमारा फील्ड्स है वो है नेम, तो हम यहाँ पर कॉलम क्रिएट करेंगे। तो एक तो कॉलम क्रिएट है ऑलरेडी, इसको हम रीनेम करेंगे। रीनेम करने के लिए इसके बीच में हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, तो क्लिक करने से ये हम एडिट कर सकते हैं, ठीक है। नेम और उसका टाइप जो है वो टेक्स्ट है, नेम हो गया। अभी हम फिर से यहाँ पर राइट साइड में एक कॉलम ऐड करेंगे और इसका नाम हम देंगे कंट्री, दूसरा हो गया, और तीसरा हम करेंगे बिडिंग प्राइस और ये कर देंगे हम। और अभी हम क्या करेंगे, ये इसका जो फॉर्मेट है इसको हम कर देंगे नंबर, क्योंकि हमारा जो बिडिंग प्राइस है वो नंबर में आना चाहिए। और अगर आप चाहें तो इस नंबर को शो करवाने के लिए आप असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर भी वहां पर सेट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको ऐसे डिफॉल्ट छोड़ देता हूं। तो अभी हम नीचे आ जाएंगे और हम यहाँ पर फील्ड सिलेक्ट करेंगे, करेंगे यहाँ पर नेम और कॉलम में हम कर लेंगे नेम। फिर नेक्स्ट हम और एक कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, इसमें हम Email नहीं रखेंगे, रखेंगे कंट्री और यहाँ पर करेंगे कंट्री, फिर एक करेंगे और यहाँ पर करेंगे बिडिंग और यहाँ पर करेंगे बिडिंग प्राइस। ओके, तो ये हमारा ये जो था ये हो गया। तो पहले हम देख लेते हैं कि डेटा को कैसे ये फेच कर पा रहा है या नहीं। आगे जाके मैं आपको अदर्स जो सेटिंग है वो बताता हूँ। तो मैं करता हूँ सेव टेबल। ऊपर में आपको सक्सेस मैसेज आ जाएगा। आ जाने के बाद देखिए यहाँ पर एक शॉर्ट कोड जनरेट हो गया। जैसे वो सक्सेस मैसेज आ जाएगा उसके बाद आप ये शॉर्ट कोड यहाँ पर आ जाएगा। इसको हम यहाँ पर कॉपी करेंगे। कॉपी कर लिया। फिर हम जाएंगे हमारा ये पेज में जहाँ पर हमें वो शो करवाना है डेटा को। मैं करता हूँ इसको पेस्ट, ठीक है, करता हूँ अपडेट, हो गया। अभी हम इसको प्रीव्यू में रखते हैं। इसको प्रीव्यू में देखिए यहाँ पर नेम, कंट्री, बिडिंग प्राइस, ये जो सारे हैं ये यहाँ पर आ गया। ओके, और अभी हम जाएंगे यहाँ पर हमारा फॉर्म के, तो फॉर्म हम फिलअप करेंगे अभी जल्दी से। नीचे आ गया, तो चलिए मैं फॉर्म फिलअप करता हूँ। ओके, तो इसको मैं करता हूँ सेंड। अगर मैं यहाँ पर जाऊँगा और इसको मैं करूँगा रिफ्रेश, तो देखिए फॉर्म का जो डेटा है वो एक्चुअली यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो देखिए ये है आ, मेरा नाम और ये कंट्री और ये बिडिंग प्राइस और यहाँ पर ये सबमिशन डेट। मैं यहाँ पर और एक दो एंट्री कर लेता हूँ ताकि मैं अदर जो सेटिंग है उसका एग्जाम्पल के साथ आपको दिखा पाऊँ। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास ये जो सारे डेटा था ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आ गया है। और यहाँ पर ऊपर में ये जो ब्लैंक एक रो यहाँ पर आपको दिख रहा है, इस रो को हम बैक एंड में जाके डिलीट कर सकते हैं। ये मुझे एक थोड़ा सा प्रॉब्लम दिखा अभी, मैं जरूर इसको रिपोर्ट करूंगा और जो भी प्रॉब्लम मुझे दिख रहा है मैं जाके डेवलपर से ये रिपोर्ट करूंगा। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो सारे डेटा है ये बहुत सुंदर से यहाँ पर आ रहा है। और अभी हम चाहे तो इसके पहले एक सीरियल नंबर का जो कॉलम है उसको हम ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर फिल्टर और भी एडिशनल फिल्टर भी ऐड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको असेंडिंग डिसेंडिंग करने के लिए ये जो है इसका पास, इसके पास ऑप्शन है कि हम चाहे तो इसको असेंडिंग और डिसेंडिंग कर सकते हैं। तो अभी हम फिर से जाएंगे इस plugin के जो बैक एंड में, जहां पर हमारा अदर सेटिंग हम देख लेंगे। देखिए ये जो आपका यहाँ पर थंडर आइकॉन है इसके साइड में आपको यहाँ पर मिल जाएगा एक डिस्प्ले सेटिंग। यहाँ पर टेबल का जो फिट है वो कंटेनर या स्टैंडर्ड रहेगा। मोबाइल लेआउट जो है वो स्क्रॉलेबल होना चाहिए या फिर स्टैक होना चाहिए, उसका एक ऑप्शन है। और कितना जो रो है वो एक बार में दिखे, तो वन टू हंड्रेड का इसका रेंज है। तो मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर थ्री कर देता हूँ ताकि इसका एग्जाम्पल को मैं आपको दिखा पाऊँ। और देखिए यहाँ पर hide table header, sticky first column, show serial number, ये ऑप्शन है। तो ये सारे ऑप्शन ऑफ है, तो मैं इसको यहाँ पर ऑन कर देता हूँ, शो सीरियल नंबर, ठीक है। और यहाँ पर देखिए नीचे है शो सर्च, शो फिल्टर और शो सॉर्ट। तो ये जो सारे ऑप्शन है ये आप यहाँ से ऑफ ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ये शो फिल्टर जो है इसको भी ऑन कर देता हूँ ताकि फिल्टर ऑप्शन भी वहां पर आ जाए। तो मैं इसको करता हूँ अपडेट।
और अभी मैं इसको करूंगा रिफ्रेश। आप देख लीजिए यहाँ पर हमारे पास फिल्टर का ऑप्शन नहीं है और यहाँ पर सीरियल नंबर जो है वो नहीं है। तो मैं इसको करता हूँ एक बार रिफ्रेश। तो देखिए यहाँ पर सीरियल नंबर जो है वो आ गया और अभी हमें एक बार में तीन जो रो है वो यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर फास्ट, लास्ट, प्रीव्यू, नेक्स्ट, ये सारे जो पेजिनेशन है ये भी यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर फिल्टर भी, फिल्टर का जो ऑप्शन है वो भी आपको यहाँ पर आ, देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर सर्च का जो बॉक्स है वो तो पहले से ही था। तो हम अभी और कुछ यहाँ पर देखेंगे सेटिंग में और क्या क्या अवेलेबल है फ्री वर्जन में। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसे हैं जो आप प्रो में ही आप इसको सेट कर पाएंगे। जैसे अगर आप स्पेसिफिकली मोबाइल के लिए किसी को ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं, मोबाइल के लिए ये सर्च या फिल्टर को ऑफ करना चाहते हैं, तो ये इसके लिए आपको प्रो लेना पड़ेगा। हम प्रो में नहीं जाएंगे। और मैं जैसा आपको कह रहा था कि ये फास्ट जो ब्लैंक रो हमें यहाँ पर दिख रहा है, ये जो ब्लैंक रो फास्ट वाला है, इसको जो दिख रहा है, हम इसको बैक एंड से इस डेटा को हम डिलीट कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो हैमबर्गर टाइप का जो आइकॉन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर डिलीट रो आप यहाँ पर कर देंगे। तो ये जो ब्लैंक रो जो है वो डिलीट हो जाएगा और सीरियल नंबर फिर से वो सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया। और अभी हम देखेंगे कलर का ऑप्शन क्या है। तो कलर में फ्री में बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर नहीं है। ये जो सेटिंग है ये एक्चुअली ये जो टेबल स्पेसिफिक है, मतलब एक पर्टिकुलर फॉर्म के लिए है। यहाँ पर ग्लोबल का ऑप्शन भी है, लेकिन मैंने जब इसको ट्राई कर रहा था तो इसका ग्लोबल का जो फंक्शन है उसमें थोड़ा सा ग्लिचेस मुझे दिखा, तो इसलिए मैं ग्लोबल फंक्शन में नहीं जाता हूँ। मैं इसका स्पेसिफिक जो टेबल स्पेसिफिक फंक्शन है उसी को मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर डिफॉल्ट कुछ थीम है, एक ब्लैक वाला थीम है और यहाँ पर एक ग्रे वाला थीम है। तो मैं ग्रे थीम को चेंज किया अभी, और यहाँ पर हम चाहे तो इसका जो फॉन्ट कलर है इसको हम चेंज कर सकते हैं, और यहाँ पर बॉर्डर का भी ऑप्शन है। तो हम एक थिन बॉर्डर हमने यहाँ पर चूज कर लिया, और यहाँ पर टेक्स्ट टेक्स्ट का जो अलाइनमेंट है हम चाहे तो इसको भी हम अलाइन कर सकते हैं सेंटर में। हमने किया था तीन, इसको मैं कर देता हूँ फिर से दस, और अभी हम इसको करेंगे अपडेट। अपडेट हो गया। तो अब देख लीजिए ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अभी मैं अगर इसको अपडेट करूंगा, इसका जो ये कलर स्कीम था वो चेंज हो गया, और आप देखिए इसका जो ये टेक्स्ट है ये मिडल में अलाइन हो गया। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो उसको लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपके मन में इस वीडियो को लेकर कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछिए, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।